है वेरी गुड मॉनिंगाइज वंस अगें विलकम बैक तो दी चैनल कैस्ट से आप सब भोप की बहुत अच्छ होंगे हम भी अच्छ और फिलाल आज मैं आ चुका हूँ टाटा सोरूम पे और आज हम लोग बात करने जा रहें इस कार के बारे में इस इस तरीके का आपको की म की मिलते हैं यहां पे आपको लॉक अनलॉक का बटन मिल जाता है बुट ऑपिन करने के लिए एक स्विच मिल जाता है आपको साथके साथ एक एक ह साथा प не यहां पर बटन देखने को मिल जाता है अब हम लोग कार के फ्रंट लुक के बारें बात करेंगे तो यहां पर कार जो है डूल टोन के साथ आती है वाइट और ब्लैक कलर के डोन के साथ आपको यह कार देखने को मिल जाएगी सबसे पहले हम लोग इसके हेडलाइट को देखेंगे तो यहां पर सिंगल बटन प्रेस करते के साथ इसका DRL जो है वो अन हो गया है साथ के साथ यहां पर आप देख सकते हो आपको यहां पर वाइट LED प्रोजेक्टर लाइट मिल जाता है तो यह हेडलाइट रहने वाला का नीचे फॉग लाइट मिल ज है यहां पे टाटा का लोगो देख सक्ते हो कुछ अब तरीके सा हो तो काफ़ी सारी चीज़े आपको फ्रथोग बढ़ती है तो यहां पे आपको कुछ इस तरीके का अय। यहां पर आपको silver and black finish में alloy will मिल जाता है, dual tone में alloy will मिल जाता है, अगर हम लोग को यह थे tire size के बारे में समें बात करें, तो मैं आपको tire size बता देता हूँ, यहां पर को 215, 16, 16 का टायर size मिल जाता है, लाइक 16 निन्चेस के alloy will मिल जाते है, काफी वाइड और काफी बड़े टायर्स यहां पर आपको ओफर किये के कमपनी के तरफ से तो यहां पर देखो कुछ इस तरीके से मैंने इसको सिंगल प्रेस किया तो कुछ इस तरीके से अगर हम लोग इसको लॉक करते हैं या फिर आप इपने पार्किंग लाइट को जब भी ओन करोगे तो कुछ इस तरीके से और वे में आपको मैट्रिक्स डिजाइन के साथ पार्किंग लाइट मिल जाता है साथ के साथ इसमें आपको एक कैमरा भी मिल जाता है तो 360 तो 360 डिग्री कैमरा भी इस कार के साथ आफर में मिलती आपको तो आप चाहो तो 360 डिग्री कैमरा का भी यूज कर सकते हो और यह अपना ऑटो फोल्ड के साथ आता है और इसमें काफी सारे फीचर मिल जाते हैं अगर हम लोग बात करें तो कुछ इस तरीके से आपको यहां पर ब्लैक टोन देखने को मिल जाता है दोर्स के ऊपर में यहां पर फ्यूल लीड रहने वाला है कार सो गाइस यह देखो आप लोग कितना ही प्यारा फीचर मिलता आपको इस कार में काफी ब अगर यहां नीचे बंपर पे हम लोग देखे तो यहां पर आपको दो पार्किंग सेंसर सी मिल जाते हैं यहां पे कामरा मिल जाता है रिवर्स यहीं पर आपको वाइप और वासर भी मिल जाएगा अब हम लोग इसके बूट को ओपन करते हैं बट उससे पहले आपको एक और चीज दिखाना चाहूंगा यहां पर आपको सार्क फिन आंटिना मिल जाता है कार के टॉप पे अब लोग इसके बूट को ओपन करेंगे बात कर इसके यहां पर कको कितने भी आपके पस लगे है आरामसे इसली आ पर डाल सकते और एक चाहर से बीक घर 7to फेयर दिखाना चाहूंगा तो यहां पर कुछ इस तरीके से कुछी संअ इससे में आपको कछ लाइंगे अगर लाएंगे डेखने को हैं यहां पे चार्जिंग सोकेट के साथ अपको यहां पे लाइट भी मिल जाता है और अपने लगेज को ईजली लेकर जा सकते हो सुगाइस फाइनली मैं आचुका हूँ कार के अंदर और सबसे पहले मैं आपको इसका राइट साइड ड्राइविंग डॉर दिखाना चाहूंगा तो यहां पे आपको कुछ इस तरीके से power windows के control मिल जाते है, all four power windows control मिल जाते है, यहां पे आपको lock unlock का button मिल जाते है, यहां से आप चाहो तो अपने mirror वगेरा को adjust कर सकते है, mirror adjustment button यहां पे आपको मिल जाते है, साथ के साथ यहां पे आपको tweeter देखने को मिल जाते है, यहां पे आपको speaker मिल जाते हैं यहां पर reflector light मिल जाता है काफी बरस आपको यहां पर bottle holder मिल जाता है बाकी यहां पर umbrella holder मिल जाता है आपको साथ के साथ यहां पर dual tone देखने को मिल जाएगा दोर पर काफी अच्छी look आती है अब इसके हाइट को इंक्रीज कर सकते हो और इसको लोग बोल सकते कि अपने रीच को आगे पीछे कर सकते हो और उपर नीचे कर सकते हो तो बाकी मैनुआली एड्जेस्मेंट मिला है मतलब कुई button वगरा नहीं है लेकिन अगर यहां पर आपको इस तरीके सा button मिल जाती है तो इस कार में आपको ventilated seat का भी option मिल जाता है like co passenger के लिए और driver seat के लिए आपको यहां पर ventilated seat offer किया गया है क्योंकि यह top model रहने वाली इस कार की अब बाकी हम लोग बात करने वाले इसके steering wheel के बारे में तो सबसे पहले अगर हम लोग steering wheel को देखे तो यहां पर कुछ इस तरीके स इस तरीके से information display मिल जाता है काफी कुछ है पूरा ही digital information display रहने वाला है यहां पर काफी कुछ देखने को मिल जाएगा पर छोटा मोटा feature मैं आपको बता देता हूं यहां पर कुछ इस तरीके से rpm meter मिल जाता है speedometer मिल जाता है distance to empty मिल जाता है बाकी काफी सारे 1000 lights यहां पर रहने वाला है काफी सारे features आपको देखने को मिल जाएंगे बाकी अगर हम लोग यहां पर देखे तो कुछ इस तरीके से dashboard पर आपको एस event मिल जाता है आगे अगर देखोगे तो यहां पर आपको एक speaker मिल जाता है दोनों ही अपने आगे वाले pillars पे speaker मिल जाता है steering mounted controls आपको मिल जाएंगे बाकी मर यहां पर चार test ऑवर अवर्ल में जाता है यहां पर जाता है और पर काफी बरा सटेज का display तो यहां पर आपको वाइस असी जैसे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे Android Auto, Apple CarPlay जैसे फीचर्स आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे Connected Features, साथ के साथ यहां पर आप लुग देख सकते हो 360-degree camera का भी feature आपको मिल जाता है, आप चाहो तो इसको 3D और 2D में Easily देख सकते हो और चाहो तो इसके angle वगेरा को भी change कर सकते हो Like अगर rear में देखना या फिर front में देखना है तो आप यहां से इस चीज को change कर सकते हो अपने camera angle को easily तो यहां पर आपको चारो ही side का यहां पर आपको view देखने को मिल जाएंगे और बाकी अगर यहां पर आप चाहो तो यहां पर AC controls वगेरा भी आपको यहीं पर मिल जाएंगे और काफी कुछ यहां पर आपको screen में देखने को मिल जाएंगे बाकी navigation जैसे काफी सारी चीज़े आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे अब अगर हम लोग dashboard की और बरे तो यहां पर आपको नीचे AC controls मिल जाते हैं यहां से आप fan के speed को increase, decrease कर सकते हो साथ के साथ यहां पर आपको temperature monitor मिल जाता है तो पूरा ही automatic climate control AC यहां पर आपको देखने को मिल जाता है parking light के लिए यहां पर कुछ इस तरीके से सिंगल टैप में just like a screen तो आपको screen touch यहां पर मिल जाता है almost tailgate को open कर सकते हो यहां से car के all four doors को lock unlock कर सकते हो 360 degree camera यहां से चाहो तो single tap में on कर सकते है और कुछ इस तरीके से यहां पर आपको gear knob देखने को मिल जाता है manual रहने वाली यह car तो 6 gear speed के साथ यह car आती है और यहां पर आपको कुछ इस तरीके का 5 volt का यहां पर आपको type c और usb का charging socket मिल जाता है 12 volt का कुछ इस तरीके charging socket आपको मिलता है और साथ के साथ अगर बात करें तो यहां पर आपको wireless charging भी offer किया गया कंपणी के तरफ से अगर यहां पर देखे तो यहां पर आपको तीन driving modes मिल जाते इस car में city eco sport और यहां पर आप लोग देखो तो कुछ इस तरीके से यहां पर अपने फोन वगएरा को रख सकते हो और यह चोटा से अबर आपको लोग देखे तो कुछ इस तरीके से black tone मिलता है कार की इंट्रेर जो पूरी ही प्योर black रहने वाली तो काफी प्रीमियम यहां पर आपको लोग देखने को मिलता है feeling भी काफी प्रीमियम आने वाला है यहां पर आपको sunroof control मिल जाते है सिंगल प्रेस में आप चाहो तो कुछ इस तरीके से sunroof को open कर सकते हो या फिर आप वाइस असे से बेस को control कर सकते हो तो यहां पर सिंगल प्रेस में मैंने इसको on और off कर दिया साथ के साथ यहां पर आपको light मिल जाता है LED white light मिलता आपको यहां पर SOS मिल जाता है साथ के आप चाहो तो उसको on off कर सकते हो अपने जरूरत के हिसाफ से लाइक अगर आप टू पैसेंजर ही ट्रैवल कर रहे हो तो आप चाहो तो बाकी के airbags को off कर सकते हो या अगर जब आपको requirement हुई तो आप उसको on भी कर सकते हो तो यहां पर आपको front pillar में दो airbags देखने को मिल जा कर सकते हो अगे की तो बात हमने कर ली अब हम लोग पीछे चलते और रियर कंफर्ट के बार में बात करें फाइनली मैं आ चुका हूँ कार के रियर सीट पर यहां पर आपको काफी अच्छा comfort मिलने वाला है सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ मेरी हाइड की साब से कैसा comfort मिल रहा है तो यहां पे आपको मैं दिखा दूग काफी अच्छा मुझे यहां पे रिल जाता है साथ के साथ है और साथ के साथ अगर comfort की बात करें तो काफी अच्छा comfort मिल जाता है यहां पे आपको दो headrest देखने को मिल जाते हैं एक armrest आपको यहां पे मिल जाएगा इसी में आपको integrated cup holders भी मिल जाते हैं तो चाहो तो आप इसमें अपना cup वगेरा भी रख सकते हो सांथ के साथ यहां पे आपको दो AC vents मिल जाते हैं फोर दी रियर पे सेंजर और यहां पे आपको charging socket भी मिल जाता है तो काफी कुछ मिल जाता है आपको रियर सीट पे और यहां पे आपको कुछ इस तरगी का grab handle भी मिल जाता है इस कार के feature functions के बारे में तो हमने बात कर लिया बात करते इस कार के प्राइस के बारे में और स्वोर्म डिटेल्स के बारे में तो अभी मैं मिलवाने जारो आपको यहां के salesperson के सांथ तो यहां पे मैं welcome करना चाहूंगा आप उसके बाद आप 15% डाउन पेइमेंट करके आप यह गाड़ी ले सकते हैं आपको मिल जाए कोई भी गाड़ी लेनी है तो आप हमसे contact कर सकते हैं मेरा नाम नाजी में मेरा नंबर सर के पास रहेगा आप लोग इसी नंबर पर call कर लिए तेरी थैंक्यू नाजीम सर तो अगर आप लोग को टाटा की कोई सी भी कार चाहिए तो स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा आप कॉल कर सकते हो और नौ से पांच के बीच कभी भी कॉल कर सकते हो बाकी कैसी लगी आप लोग को टाटा नेक्सॉन कार और कैसा लगा आज काई मुझे जो कुछ पता था मैंने त तो आप लोग कर सकते हो किसी भी तरगी की क्वेरी हो तो आप कॉल करके इस वीडियो के यहीं पे और मिलते किसी एक नए मज़दार वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाइब एंट टेक केर गई